कि अगर सरकार हम लोगों को बाहर भी कर दे तो कम से कम एक रास्ता ये मिल जाएगा, हम लोग कहीं से जीवन पार्जन अपना कर लेंगे, बाहर जाके ऑटो रिक्शा चला लेंगे या जीप चला लेंगे, कुछ भी कर लेंगे, कहीं पे होटल डाल लेंगे। सर हम लोग अपने से छोड़ नहीं सकते हैं इस विभाग को। अभी छोड़ेंगे तो घर वाले अगल बगल वाले ये सोचेंगे कि आखिर क्या करें हैं। आप इतना पढ़ लिख के बी पी एड एम पी एड करके आप नौकरी पाए, नौकरी को आप रिजाइन दे दिए, तो सर हम लोग कहाँ जाएं, क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ना हम लोगों का पीड़ा कोई समझ रहा है। ऊपर से जो अधिकारी फरमान जारी कर दे रहे हैं, नीचे के बैठे अधिकारी हम लोगों को सिर्फ प्रताड़ित कर रहे हैं। सर अभी हमारे जिला में, भदोही जिला में सर दस अनुदेशकों को बाहर कर दिया गया है। किस कारण से किया गया है कोई बताने वाला अधिकारी नहीं है, न एक नोटिस दिया गया है। सिर्फ महिला प्रसूति अवकाश में वो नब्बे दिन का उनको छुट्टी मिलता है, तो नब्बे दिन का वो छुट्टी ली और उसके बाद मतलब पंद्रह बीस दिन वो तबीयत, उसके बच्चे की तबीयत खराब थी, तबीयत खराब होने के कारण उनका ज्वाइनिंग नहीं कराया गया। हम लोग डी एम के पास गए, सांसद के पास गए, विधायक के पास गए, सारे लोगों का लेटर गया बी एस ए के पास, मगर बी एस ए आज तक उसका जवाब नहीं दे पाया है। जिलाधिकारी के पास हम लोग दो बार गए, तीन बार गए, फिर उनका लेटर गया, अब बी एस ए उस लेटर को दबा दे रहे हैं। आज तक कोई नोटिस भी नहीं दिया गया है, डायरेक्ट उसका मतलब ज्वाइनिंग कराए ही नहीं है। हम लोग क्या करें, कहाँ जाएं, किससे भीख मांगे सर, कोई सुनने वाला नहीं हम लोगों के दर्द को। कैसे क्या करें सर, आप ही बताइए।
बड़ी बात, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि कोई तो सुने। मान लीजिए चलिए बी एस ई नहीं सुनते हैं तो जिलाधिकारी के पास लोग जाते हैं, जिलाधिकारी नहीं सुनते हैं तो लोकसभा के सांसद के पास जाते हैं, सांसद नहीं सुनते हैं विधायक के, विधायक सुनते हैं, विधायक नहीं सांसद, सांसद नहीं तो फिर कमिश्नर। बिल्कुल आपकी पीड़ा जायज है। वहां बी एस ए कौन है इस समय भदोही में तैनात?
बी एस ए सर भूपेंद्र नारायण सिंह, पहले सर ये गोरखपुर में थे, वो अनुदेशक के एक तरह से निचोड़ के फेंक इस आ, उनको निचोड़ के बाहर करना चाहते हैं।
जी अच्छा,
उनकी मंशा बहुत गंदी है सर हम लोगों के प्रति।
चलो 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 देखा जाएगा, लेकिन बात आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो। हम ये कह रहे हैं कि पिछली बार भी आपने कोरोना का काल देखा था, कोरोना आने वाला है, वैसे ही इतने पीड़ित हो, वैसे ही रोज कमाने खाने की स्थिति में रहते हो, क्या कोरोना से बचने का कोई रास्ता दिख रहा है? कोरोना के बारे में लोगों को जागरूकता फैलाइए, कोरोना के बारे में बच्चों को बताइए ताकि पहले से सब सुदृढ़ रहे। गांव में पहले भी कम तबाही हुई थी, शहरों में ही हुई थी, तो गांव को एक बार फिर बचा लिया जाए। दिलीप सिंह।
जी सर, हम लोग सर कोरोना के मामले में सर हम लोग जितना व्यवस्था अपने विद्यालय पे कर देते हैं और उसके बाद जो भी हम लोगों को गाइडलाइन बताया जाता है, जहां ड्यूटी लगाया जाता है, एकदम हम लोग अच्छे से ड्यूटी को निर्वहन करते हैं सर। अगली बार हमारा ड्यूटी खुद ही लगाया गया था अपने विद्यालय पे, जो बाहर के लोग आते थे पंद्रह दिन वहां रहते थे, तो उनके लिए जलपान की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था, जो भी व्यवस्थाएं होती थी हमारे विद्यालय पे किया जाता था सर। मैं स्वतः जाके वहां पे सब लोगों का देखभाल करता था अपने को बचा के, और अच्छे ढंग से हम लोग निर्वाह करते हैं सर। चुनाव में ड्यूटी लगाए हैं हमारे अनुदेशक भदोही में तीन अनुदेशक मरे हैं सर, कुछ भी उनको नहीं।